अगर आप बीए सेकंड एर के स्टुडेंट है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है आपका जो रिजल्ट है वो पोटल पे अपडेट कर दिया गया है किस यूनिवर्स्टी का रिजल्ट आया है वो हम आगे बात करेंगे इस वीडियो में सबसे पहले हम मैं आपको दिखा देती हूँ कि रिजल्ट जो है वो अपडेट हुआ है पोटल पे या नहीं हुआ यहां आप देख सकते हैं और यहां से आपको पता भी चल गया हुआ कि किस यूनिवर्स्टी का रिजल्ट आया हुआ है बुन्देल खण यूनिवर्स्टी जहां सी का बिए सिकेंड येर का जो रिजल्ट है वो पोटल पे अपडेट कर दिया गया है यहां से देख भी सकते हैं, यहां course mention भी कर रहा है, यहां BST, BA, BCOM, MA, इन सब ही का जो result है वो पोटल पे update हो चुका है, अभी जो latest में result update हुआ है, वो BA second year का हुआ है, तो यहां से आप BA second year का click करके आपना result देख सकते हैं, यहां आपको अपना role number यह unique ID number फिल करना है, उसके बा उसके बाद स्टार्टिंग से मैं बता दिती हूं कि कैसे आपको सर्च करना है, सबसे पहले आपको Google Chrome open करना है, उसमें सर्च करना है, B-U-J, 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 A-A-N-C, A-C, D-O-T-E, B-U-J, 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 A-A-C, B- Google Chrome पर सर्च कर सकते हैं जिसमें आपको सर्च करना है बुंदेल खर्ण यूनिवर्स्टी रिजल्ट जैसे क्लिक करेंगे यह आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा उसके बाद आपको रिजल्ट पर क्लिक करना है रिजल्ट के बाद यहां आपका व्यू रिजल्ट अपने रिजल्ट देख सकते हैं अगर कानपूर यूनिवर्स्टी की बात करें गाइस तो कानपूर यूनिवर्स्टी का जो बई-ए का रिजल्ट है वो किसी भी वक्त पोटल पे अपडेट किया जा सकता है कल वी कॉम मालों का अपडेट हो चुका है बी ये वालों कभी-क स्क्राइब कर लीजे, थैंक यू